इसे पहले आपके तू चैप्टर्स हो गए हैं और आज अपन देखेंगे चैप्टर 3 और चैप्टर 3 का नायम है आपके अपने फ्रीडम फाइटर्स अपने अपने जान तर देदी हैं तो वो कौन-कौन से कुछ फाइटर्स है जिनके बारे में अपन इस चैप्टर में देखेंगे तो यह आपके GKP है Chapter 3 और यह है Page No.7 पे तो look at the pictures of some famous Freedom Fighters of India Can you name them? Take help from the clue box Clue box है जिसमें Freedom Fighters के नाम दिये हुए है और इसमें pick दिये हुए है और उनके बारे में कुछ लिखा हुआ है उनके बारे में जो लिखा हुआ है उनको आपको समझ के और उनको उसका नाम दिखना है उस pick के नीचे blank box दिया हुआ है जोटा सा First No.7 है She was also known as the Queen of Chelsea इनको जो है Chelsea की Queen के नाम से जाना करता है She fought British Army bravely and died in the battlefield यानि British Army के किलाब यह जो है बहुत bravely fighting की इन्होंने और वही battle field में ही उनके death हो गई है तो वो कौन थे? वो थी लक्स में बारी First No.7 है उसमें जो blank है pick के नीचे दिया हुआ है box चोटा सा उसमें आपको लिखना है लक्स में बारी क्या लिखना है? लक्स में बारी Second No.7 है He was a great freedom fighter बहुती great freedom fighter थे इंडिया के He gave the slogan उन्होंने एक slogan दिया उन्होंने एक slogan दिया Freedom fighter fight करते हुए Swaraj is my birthright Swaraj जो है मेरा birthright है Birthright मीनिंग जन से तदिकार है और मैं इसको लेकर रहूँगा फुरा स्लोगन इसमें नहीं लिखा हुआ है आदा ही लिखा हुआ Swaraj is my birthright और में जो मैं इसको लेकर रहूँगा तो यह जो है स्लोगन किसने दिया था? यह स्लोगन दिया था बाल गुगदर तिलत में किसने दिया था? बाल गुगदर तिलत में तो second number प्रिक जो दियू लिए उसके मेजी की साइड आपको यह लिखना है उनका नाम बाल गुगदर तिलत यह भी freedom fighter के बहुत bravely इनोंने भी freedom के लिए fight किया था third number well known person है यह तो he is popular as the father of nation father of nation के नाम से किनको जाना देता है? महात्मा गांधी पिक देखके बता चल रहा है और यह जो उसका नेम है the father of nation यह भी बहुत थी famous है ओ इनका नाम है महात्मा गांधी महात्मा गांधी okay and quote number he was the true follower of महात्मा गांधी यह महात्मा गांधी के follower थे और सच्चे मन से उनको मांते थे he became the first prime minister of India और यह इंडिया के जो first prime minister थे we call him चाचा जी with love और इनका नेक नेम है चाचा जी आपको लिखना है इंटर नेम अजा जेन फोज यह एक फोज क्रियेट की फोज का वाउनेट किया और उस फोज का नाम था आजा जेन फोज he is also known as Neta Ji और यह Neta Ji के नाम से famous थे Neta Ji Neta Ji कौन थे? Subha Chandra Boss Subha Chandra Boss इननने आजा आजा जेन फोज की सामना की और freedom के लिए बहुत ही fight किया इननने आजा जेन फोज संगसन बनाके और लोगों को आजा जी के बारें बताया और उनको समझाया और बिटिस के किला हुमने freedom के लिए fight किया Subha Chandra Boss और कानिक ने है Neta Ji Last और sixth है आपके, he was hanged to death by the Britisher on March 31 1931 He is known as शहीद ए आजम यह जो थे इनको Britishers में British के लोगों ने कह किया फांसी के लटका जिया था hands फांसी के लटका जिया था बहुत ही सिंपल और बहुत ही इजी चैप्टर है और इसमें और भी थोड़ा बताया है freedom fighters के बारे में इनकी अलावा कौन कौन से freedom fighters से जो famous थे और उन्होंने भी अपना बहुत ही योगदान दिया इस freedom को मिलने में इंडिया को freedom कराने में free कराने में तो वो थे लाला लाज पत्राय अर्विंदो गोज वल्लापाइट पटेल चंद्रसेकर राजार अब्दुलकपा खान एटसेक्रा वर्द ग्रेट freedom fighters ऑफ इंडिया अबतर यह जो नेम अपने देखे हैं वो भी freedom fighters में बहुत ही उन्होंने यह भी freedom fighters थे और बहुत ही उन्होंने अच्छा योगतान दिया जिसे कि आपको freedom मिली और तो यह आपको बुक में बिल करना है इनके name only अच्छा से read करके Thank you students